हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज की इस video में आपके लिए लेके आया हूं एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसकी हेल्प से आप वाटर मैनेजमेंट या वाटर वेस्टेज की प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक दूर कर सकते हैं। अगर आप भी दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि क्या है ये प्रोजेक्ट, क्या क्या पार्ट इसमें यूज़ हुए हैं और कैसे हम इसको अपने घर पर बना सकते हैं, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में एंड तक। Welcome to my YouTube channel Think Any, मैं हूं गुरप्रीत। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों जो सबसे मेजर पार्ट हैं इसके वो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किए हैं। क्या पार्ट है मैं आपको दिखाता हूँ। वो दोस्तों ये दो पार्ट हैं। ये दोस्तों पहला पार्ट है, ये है आपका टाइमर रिले स्विच या टाइमर रिले बोर्ड, जो हमारा पूरे जो automation को कंट्रोल करेगा। और ये जो सेकंड पार्ट है ये है बारह volt D C solenoid water flow valve. और जो थर्ड पार्ट है इसका वो है एक चार्जर बारह वोल्ट डीसी, वो आपके अमूमन हर किसी के घर में मिल जाता है, नहीं है तो आप इसको भी ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इसका भी मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक हमें चाहिए बॉक्स, कोई भी हमारे पास बॉक्स पड़ा हो प्लास्टिक का, आ, मेरे पास ये पड़ा हुआ था जियो फाइबर का, तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया। अगर आपके पास ना हो तो आप एक छोटा जंक्शन बॉक्स किसी भी इलेक्ट्रिसिटी शॉप से परचेज़ कर सकते हैं। और साथ में इसके चाहिए कुछ कनेक्टर्स, एक स्विच ट्रिगर करने के लिए जो इसको एक्टिवेट करेगा जब भी हम इसको ट्रिगर करेंगे। ये मेरे पास एक बेल स्विच पड़ा हुआ था, मैंने इसी को यूज़ कर लिया। और कुछ थिम्बल चाहिए। और तो आइए दोस्तों अब इसको फटाफट करते हैं रेडी और देखते हैं हमारा automation कैसा बनता है। दोस्तों ये है टाइमर रिले स्विच।
दोस्तों अब ये जो हमारा प्रोजेक्ट है अब ये बनकर तैयार है। अब आप ये सोचेंगे कि इस प्रोजेक्ट को बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो दो हज़ार उन्नीस से पहले एल जी की फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आती थी उसके अंदर वाटर इनलेट के लिए दो पॉइंट होते थे, एक हॉट और एक कोल्ड, जिससे में आप ठंडा और गर्म पानी मशीन में इंसर्ट कर सकते थे या डाल सकते थे। बट जो उसके बाद के जो मॉडल आए उसके अंदर सिर्फ एक ही इनलेट पॉइंट दे रखा है जिसमें आप ओनली और सिर्फ कोल्ड वाटर ही यूज़ कर सकते हैं। तो इस automation की हेल्प से अब आप अपनी मर्जी से टाइमिंग सेट कर कर मशीन के अंदर जितनी देर के लिए चाहिए गर्म पानी इनलेट कर सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि ये मेरा जो प्रोजेक्ट है ये बिल्कुल बनकर तैयार है और ऑन वर्किंग है।
दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel. और अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस प्रोजेक्ट के रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों मिलते हैं ऐसी और अमेजिंग वीडियो के साथ next time. Thank you, good bye, जय हिंद।